नमस्कार दोस्तों मैं अकले स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने शेनल AKB मीडिया में एक बार फिर से दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे साउथ की एक्ट्रेस रश्मिका मंदना की टोटल हिट और फ्लोप फिल्मों के बारे में और आपको बताएंगे दोस्तों इन्होंने अपने करियर में आप तक कितने फिल्में बनाई है उसमें से कितने हिट कितने सूपर हिट कितने फ्लोप और कितने ब्लोगबश्टर हो चुकी है और उन सभी फिल्मों का बजट और बॉक्स ओफिस कलेक्शन भी में आपको बताने वाला हूँ तो शली यो दोस्तों सुरुवात करते हैं देखते रहिएगा पूरा वीडियो साथ ही साथ कमेंट करके बताइगा कि रश्मिका मंदना के करियर में आपकी फेवरेट फिल्म कौन सी है तो दोस्तों रश्मिका मंदना ने अपने फिल्मी करियर की सुरुवात की थ थी 2016 में, जिस साल उनकी फिल्म आई थी जिसका नाम था किरीक पाटी, आपको बता दे दोस्तों ये फिल्म एक कन्नाडा मूवी थी और इस फिल्म में उनके साथ में थे रक्षी सेटी, बता दे दोस्तों किरीक पाटी फिल्म का बजट था लगभग 4 करोड रुपे और इस फ जो कि एक कन्नाडा फिल्म थी और ये फिल्म भी आई थी 2017 में, इस फिल्म में रश्मिका मंदना के साथ में थे पुनित राजकुमार और इस फिल्म का बजट था 13 करोड रुपे और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर टोटल कमई की थी 45 करोड रुपे यानि कि ये फिल्म हो चुकी थी Super Hit, वही दोस्तों रश्मिका मंदना के करियर की तीसरी फिल्म थी चमक जो कि एक कन्नाडा फिल्म थी, और ये फिल्म आई थी 2018 में, और इस फिल्म में रश्मिका मंदना के साथ में थे गनेश, आपको बतादे दोस्तों इस फिल्म का बजट लगबग 5 करोड रुपे था और इस फिल्म ने Box ओफेस पर टोटल कमई की थी 29 करोड यानि की 39 करोड रुपे और दोस्तों ये फिल्म भी Box ओफेस पर रही थी सूपर हेट वही दोस्तों रस्मिका मंदणा के करीयर की चौथी फिल्म थी चलो जो की एक तेलगो मुवी थी और ये फिल्म अही थी 2018 में और इस फिल्म में रश्मिका मंदना के साथ में थे नागाशोरिय आपको बता दो दोस्तो चलो फिल्म का बजट था सिर्फ और सिर्फ तीन करोड रुपे और इस फिल्म ने बोक्स ओफिस पर टोटल कमई 24 करोड की थी यानि कि चलो फिल्म भी बोक्स ओफिस पर रही थी सूपर हेट वही दोस्तो रश्मिका मंदना के करियर की पाचवे फिल्म थी गीता गोविंदनम जो की एक तेलगू मूवी थी और ये फिल्म भी है थी 2018 में और इस फिल्म में उनके साथ में थे विजय देवर कोंडा बता दो दोस्तो गीता गोविंदनम फिल्म का देवदास जो की एक तेलगू फिल्म थी और ये फिल्म भी है थी 2018 में इस फिल्म में रश्मिका मंदना के साथ में थे नागा अरजुन और उनके साथ थे नानी आपको पता दोस्तो इस फिल्म का बजट था लगभग 20 करोड रुपे और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस से कम 2019 में और इस फिल्म में उनके साथ में नजर आये थे दर्सन बोस यानि कि एक कनाडा सुपरिश्टार आपको पता दो दोस्तो यजा मनाब फिल्म का बजट था लगभग 15 करोड रुपे और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर टोटल कमई की थी 53 करोड रुपे यानि कि दोस्तो यजा मनाब फिल्म भी बॉक्स ओफिस पर रही थी सूपर हेट वही दोस्तो रश्मिका मनदना के करियर के आठवे फिल्म थी जिसका नाम था डियर कॉम्रेट जो की एक तेलगो मुवी थी और ये फिल्म रिलिज हुई थी 2019 में और इस फि इस फिल्म भॉक्स ओफिस पर रही थी एवरेज वही दोस्तो रश्मिका मनदना के करियर की नोवी फिल्म थी जिसका नाम था स्रेल आरून एकके वारू जो की एक तेलगो फिल्म थी और ये फिल्म रिलिज हुई थी 2020 में और इस फिल्म में रश्मिका मनदना के साथ में थ था 60 करोड रुपे और इस फिल्म ने वर्ड वाइड मार्केट में टोटल बॉक्स ओफिस कलेक्शन किया था 221 करोड का यानि कि दोस्तों उनके करियर की इस रेल आरून एक्केवारू फिल्म बॉक्स ओफिस पर रही थी ब्लोकबश्टर वही दोस्तों रश्मिका मंदना की लाश्ट रिलिज फिल्म थी जिसका नाम था भिश्मा जो कि एक तेलगू फिल्म है और ये फिल्म भी रिलिज हुई है 2020 में और इस फिल्म में उनके साथ में थे नितिन आपको बता दो दोस्तों इस फिल्म का बजट था लगभग 12 करोड रुपे और भिश्मा फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर कमई की थी 52 करोड यानि की 52 करोड रुपे और दोस्तों ये फिल्म भी बॉक्स ओफिस पर रही थी सूपर हिट तो दोस्तों आप देख सकते हो कि रश्मिका मंदना ने अपने करियर में आप तक टोटल 10 फिल्मों में काम किया है जिसमें से सिर्फ एक फ तो दोस्तों अगर आपने रश्मिका मंदना की ये सभी फिल्में देखी है तो इसमें से आपकी फेवरेट फिल्म कौन सी है हमें उस फिल्म का नाम कमेंड बॉक्स में कमेंड करके जरूर बताए और हमारे इस चेनल एक एबी मीडिया को सब्सक्राइब करना ना भूले